तो कैसे हो आप सब आज इस वीडियो में हम कवार अप करेंगे डिफरेंस बिट्वीन इस्टिफिकेशन और सैपनिफिकेशन का जो कि क्लास 10 और क्लास 12 केमेस्ट्री के पॉइंट और व्यू से बहुत इंपॉर्टन्ट है तो आज के इस वीडियो को बिलकुल लास तक देखिएगा वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शे सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो चलिए स्टुडेंस बिना समय गवाएं आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं इससे पहले कि हम यह वीडियो स्टार्ट करें मैं आप लोगों को बताना चाहती हूं कि क्या होता है बोड इग्जैमिनेशन में डिफ्रेंस विट्वीन लिखने का ठीक है क्योंकि मैं बहुत सारे स्टुडेंट्स को मैंने देखा है कि गलत तरीके से वो लिख करके आ जाते ह में उन लोगों का मार्क्स बेना मतलब का डिड़क्ट हो जाता है तो मैंने जाती हूं कि आप लोगों का मार्क्स जो है वो अननेसेसरी डिड़क्ट हो इसलिए आज मैं आप लोगों को एक्स्प्रेंड कर दिना चाहती हूं कि प्रॉपर तरीके से डिफ्रेंस बिट्वीन कैसे लगते हैं, so आपको first side में आपको पहले topic लिखना होता है and बीच में pencil और ruler की help से एक line को draw करना होता है and same on other side आपको दूसरा topic लिखना होता है, ठीक है? तो बहुत सारे students को मैंने क्या देखा है कि एक side में पहले topic को लिख देंगी और बगल में नीचे में दूसरे topic के बारे में first point लिखेंगे, फिर यहाँ पर istrification, पहले topic के बारे में first point लिखेंगे इसी तरीके से वो लोग लिखते चले जाते हैं जो कि wrong होता है, so correct pattern यह होता है कि आप लोग इस तरीके से लिखें जैसे कि यहाँ पर मैंने box बना करके अच्छे तरीके से neat and cream लिखा है अब यहाँ हम discuss कर लेते हैं difference between के बारे में, तो istrification का first point हो जाएगा, students, reaction in which carbozallic acids react with alcohol in concentrated H2SO4 यानि कि जो istrification होता है, उसमें reaction होता है carbozallic acid का alcohol से, ताकि वो concentrated H2SO4 बना पाया, ठीके, अब हम बात करेंगे saponification के बारे में, तो reaction in which easter reacts with alkali solution known as saponification, what do you mean by saponification, आप से examination ने पी पूछा जा सकता है, define saponification so what do you mean by saponification, reaction in which easter reacts with alkali solution known as saponification, right, now next point of easterification will be, it forms a fruity smelling compound easter, यानि कि जो easter जो होता है, उसका smell जो होता है काफी ज़्यदा fruity होता है, ठीके मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी ये, कि जो easter जो होता है, उसका smell काफी ज़्यदा fruity होता है, और वही point हम आप लिख देना है, कि easter का जो smell होता है काफी ज़्यदा fruity होता है, it forms a Fruity Smelling Compound Easter अब यहाँ इसका formula क्या हो जाएगा C2H5OH CH3COOH Concentrated H2SO4 जाएगा फिस CH3COO C2H5 H2SO अब हम saponification के बारे में बात करी तो it forms a compound called as soap यानि यह जो saponification का compound होता है वो soap बनाने का होता है है ना तब इसका क्या हो जाएगा इसका reaction हो जाएगा CH3COOC2H5 plus NaOH गिफ्स reaction C2H5OH plus CH3COO ठीक है अब यहाँ हम discuss के लिए है point number 4 point number 4 है हमारा it requires heat energy यानि कि जो esterification होता है उसको heat energy बहुत ही जादा require होता है बिना heat energy के esterification से हम कुछ भी चीज नहीं बना सकते हैं ठीक है वहीं अगर हम बात करें saponification के बारे में तो it doesn't require heat energy saponification में heat energy के जरूरत नहीं होती है esterification का fourth point है catalyst जो होता है वो एक acid होता है यहाँ पर लिखेंगे हम esterification में catalyst is an acid and point number 4 of saponification would be catalyst is a base यानि कि saponification में जो catalyst जो हो जाता है वो base हो जाता है and examples तो आप सभी को पते हैं कि esterification का examples में हो जाएगा ice cream, jellies यह से और saponification से soup बनाया जाता है है ना? So I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आपको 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 यह वीडियो अच्छा लगा होगा मैं surely आपके doubts को जल्दी से जल्दी resolve कर दूँगी So thank you so much for watching this video जैहिन बंदिमात्रम